घौडूटोडोडाव़ nope बरीली मुझे आज हम लोग ने शुकी शूम्शानौ बीऑन्वीं फातक पर शूम्शानों के महराज़य के दरवाग!" हम बताना जाएंगे हम लोग फाटक पारा चुके हैं और ये जो दर्वार है महादेब का तीन पहाडियों के बीच में हैं ये पहली पहाड़ी है जो फाटक के तुरंट बात पढ़ती है अंका हरा भरा वाता वरन दर्वार का सुन्दन जारा इसी पहाड़ी पर है शम्शानो के महाराजा शम्शान अद्यपती महदेब का दर्वार ये बाहार का सीन है फाइनली हम दर्वार आ जुके हैं यह महादेब का सुन्दर दर्वार पहार से हुई चलिए अंदर चलते हैं यह बरेली की सबसे बड़ी शम्षान भूमी है सिटी शम्षान भूमी फाटक का नाम भी शम्षान भूमी के नाम भी पड़ा है शम्षान भूमी फाटक यहां के वासी अच्छी तरीकी से जानते हैं स्वाथ को तो आदेव पहचान है शम्षान की, शम्षानों के महराजा है वो, और ऐसी सुंदर परतिमा, बहुती दुर्रफ परतिमा है यहां बाबा की, बहुती सुंदर दर्शन है, चलिए सीवियों पर चपते हैं, उसका आजाता है, यहां पर इक चंदन का पेड़ भी था, जो कि बता, यही दिए है, यहां बादेव का सुंदर दर्बार इसका आजाता है, यहां पर तभी चंदन का पेड़ भी लगा था, जो कि माननीय राश्पती द्वारा, डक्र राजिम पसा द्वारा लगाए गया था, तक काल अंतर में उसे यहां से चोर ले गए, यह नहीं दारा है, पीछे शंचान मुमी का, यह बहर बाबा की पाड़ी तो आज पे हम शंचान अथी पती बाबा के दरवार में, तो यह हमारे बाबा और यह हम लोग, और अब रवानी की तरफ शिव कैलाशों के वासी, धौली धारों के राजा, शंकर संकट हरना अंत न पाया, तेरे कैलाशों का, अंत न पाया, अंत बेंत तेरी माया ओ भुले बाबा, अंत बेंत तेरी माया शंकर संकट हरना बेल की पतिया, भांग धतूरा शिव जी के मन को लुभाएं ओ भुले बाबा, शिव जी के मन को लुभाएं शंकर संकट हरना एक था तेरा तेरा चंबरे चगाना दुझा लाई दिता भार मौरा ओ भुले बाबा, दुझा लाई दिता भार मौरा शंकर संकर्ट हरना शंकर संकर्ट हरना दीनन के प्राभु शंकर्ट प्यारे बगतों के दिल में विराजे ओ भुले बाबा बगतों के मन में विराजे शंकर संकर्ट हरना शंकर संकर्ट हरना बोलो शंकर्वगवान ही जै झाल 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 झाल